वेलकम गाइस, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, ये चल रही है हमारी Python की सीरीज़ और Python में हम सीख रहे हैं MySQL और MySQL में आज हम सीखेंगे ग्रुप बाय स्टेटमेंट को। इसको सीखने से पहले ये जान लें कि ग्रुप बाय स्टेटमेंट क्या होता है। देखिए, आपके पास कोई भी डेटाबेस है, मान लीजिए एम्प्लॉयज़ की लिस्ट है आपके पास, तो वहाँ पे एम्प्लॉयज़ आपके पास कुछ तो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के हैं, कुछ एम्प्लॉय अकाउंट डिपार्टमेंट के हैं, इसलिए अलग-अलग डिपार्टमेंट बटे हुए हैं। या फिर एम्प्लॉयज़ की कैटेगरी है उनकी सैलरी वाइज, किसी की ज़्यादा सैलरी है, किसी की कम सैलरी है, ऐसे हमने उनको डिपार्टमेंट वाइज या सैलरी वाइज ग्रुप में देखना है। हमने ग्रुप वाइज डिवाइड करना है उस एम्प्लॉय को कि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में कितने एम्प्लॉय हैं या फिर सबसे कम सैलरी वाले कितने एम्प्लॉय हैं। तो इस प्रकार से हमने उनको ग्रुप में डिवाइड करना है, तब हम यूज़ करते हैं ग्रुप बाय स्टेटमेंट का। किस प्रकार करेंगे ये प्रैक्टिकली जान लेते हैं इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बनी रहेगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer gyan guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मेरे पास एक एम्प्लॉय की टेबल है और इसको मैंने रिकॉर्ड के नाम से सेव किया, यानी कि मेरे पास कुछ रिकॉर्ड हैं ये मान लेते हैं। अब इन रिकॉर्ड में हमने इनको ग्रुप वाइज कराना है। भाई डेजिग्नेशन के अकॉर्डिंग हमने सुपरवाइज़र को ग्रुप कराना है, क्लर्क को ग्रुप कराना है या मैनेजर्स को ग्रुप कराना है, क्योंकि अभी देखो मैनेजर एक यहाँ पे है, एक मैनेजर ये राधा है, एक गोपाल है। तो ये देखना है हमने कि टोटल मैनेजर कितने हैं या सुपरवाइज़र कितने हैं और उनको ग्रुप वाइज भी करना है। तब हम यहाँ पे ग्रुप बाय का यूज़ भी करेंगे और काउंट का भी करेंगे। सम के लिए मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, या फिर हमने सैलरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे ग्रुप कराना है कि किस सैलरी के कितने एम्प्लॉई हैं, 12,500 के अलग से ग्रुप बन जाए, 25,000 के अलग से ग्रुप बन जाए। जेंडर वाइज भी ग्रुप करा सकते हैं या फिर कोई और आपने टेबल ले रखी है। तो इसका सिंटैक्स हम कैसे लिखेंगे, तो मैं वही फाइल ओपन कर लेता हूँ जो मैंने लास्ट वीडियो में आपको समझाया था। देखो यहाँ पे हमने आपको मैक्स फॉर्मूला या फिर हमने मिनिमम दोनों बताए थे, साथ में सम का भी बताया था ना। तो आज हम काउंट का भी साथ सीखेंगे और ग्रुप बाय करना भी सीखेंगे। काउंट हमने गिनना है भाई कलर कितने और उनका ग्रुप भी बनाना है। तो यहाँ पे देखो हमको एक ही पैरामीटर की ज़रूरत है फ़िलहाल, और यहाँ पे हमने किसके अकॉर्डिंग करना है, हम वो यहाँ पे इसकी हेडर ले लेते हैं। हमने डेजिग्नेशन के अकॉर्डिंग करना है ना, डी ई एस जी, हम यहाँ पे डेजिग्नेशन ले लेते हैं। और इधर यदि हम करें फ्रोम, कहाँ से हमने इसको सेलेक्ट कराना है, हमने कराना है इसको डी एस जी से, और फ्रोम टेबल हमारी एस टी डी टू के अंदर है रिकॉर्ड के नाम की, ठीक है, इस टेबल में से कराना है। तो जितने भी हमारे पास डेजिग्नेशन होंगी फ़िलहाल वो सारी आ जाएंगी, चाहे वो डुप्लीकेट हो। सेव करा लेते हैं इसको और इस फाइल को मैं रन करा लेता हूँ। ये एस ई एल नाम से फाइल है मेरे पास, रन करेंगे एस ई एल को, तो यहाँ पे देखो सारे डेजिग्नेशन यहाँ पे आपको नज़र आएंगे जितने भी थे। अभी इनका ग्रुप नहीं बनाया हमने, सिर्फ इनको डिस्प्ले कराया है डेजिग्नेशन को। अब हमने इनको ग्रुप भी कराना है और काउंट भी करके देखना है। तो काउंट किस प्रकार करेंगे, देखो सीधा हम यहीं पे आ जाएंगे और डेजिग्नेशन से पहले हम यहाँ पे फंक्शन यूज़ करेंगे काउंट, ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे, एस्टेरिक साइन लगा के ब्रैकेट क्लोज करा देंगे, कोमा डेजिग्नेशन फ्रॉम रिकॉर्ड। बस ये तो हो गया हमारा काउंट का। लेकिन साथ में कैसे काउंट करेगा डेजिग्नेशन को? काउंट तो करेगा, लेकिन किन को काउंट करेगा? डेजिग्नेशन तो सारी है। तब हम यहाँ पे करेंगे, कहाँ से ले रहे हैं? फ्रॉम रिकॉर्ड से ले रहे हैं, तो रिकॉर्ड के अंदर आके हम इसको करेंगे ग्रुप बाय। ग्रुप बाय किससे हमने करना है इसको ग्रुप? हमने डेजिग्नेशन से ग्रुप कराना है। हो गया काम, सेव करा लेते और रिफ्रेश कराएंगे। लेकिन उससे पहले ध्यान रहे, यहाँ पे देखो हमारे पास दो रिकॉर्ड आने वाले हैं ना, एक तो काउंट नंबर दिखाएगा और एक डेजिग्नेशन भी दिखाएगा। तो हमको यहाँ पे एक फील्ड और बनानी पड़ेगी। मैं इधर एक फील्ड और क्रिएट करा लेता हूँ, ट्वेंटी की ले लेते हैं। और यहाँ भी हम डेजिग्नेशन के साथ पहले काउंटिंग दिखाएगा फिर डेजिग्नेशन दिखाएगा, तो हम यहाँ पे साथ में डाल देते हैं इससे पहले काउंट के लिए, तो ये कर देते हैं हम काउंट, और एक हो जाएगी हमारी डेजिग्नेशन। सेम टू सेम इसी को मैं यहाँ से कॉपी कराता हूँ, यहाँ भी हमको लिखना पड़ेगा ना, और इसके अंदर हमने फॉर्मेट में एक और इंडेक्स नंबर दिखाना पड़ेगा, दूसरा हमने, क्योंकि दो इंडेक्स नंबर आएंगे, दूसरा हम एक नंबर, एक जीरो इंडेक्स पे आ गया, एक वन इंडेक्स पे आ गया। क्लियर। अब सेव करा देते हैं। अब हम इसको फिर से रन करा लेंगे। मैं करता हूँ शिफ्ट के साथ एफ टेन प्रेस। यहाँ पे देखोगे आप हमारे पास टोटल काउंट एक है, अकाउंटेंट दिखा रहा है, चार क्लर्क दिखा रहे हैं, तीन मैनेजर हैं, एक पियोन है और तीन सुपरवाइजर हैं। क्या इतने ही है? टोटल कितने यहाँ पे? चार एक पाँच और तीन आठ और एक नौ और तीन बारह, बारह एम्प्लॉई है। चेक कराते हैं हम आपको। देखो यहाँ पे टेबल के अंदर मेरे पास बारह एम्प्लॉई है, जिसमें सुपरवाइज़र एक, दो और तीन सुपरवाइज़र है, है ना। देखो इस टेबल में देखते हैं कितने दिखा रहा है सुपरवाइज़र, तीन दिखा रहा है। तो इसने इनको ग्रुप वाइज कर दिया और टोटल काउंट करके भी हमको बता रहा है कि कितने एम्प्लॉई हैं जो सुपरवाइज़र हैं या कितने एम्प्लॉई हैं जो मैनेजर हैं। तो कौन से डिपार्टमेंट में कितने एम्प्लॉई हैं या कितने एम्प्लॉई ऐसे हैं जो एक पर्टिकुलर सैलरी अचीव करते हैं। तो इस प्रकार से यदि हमने ग्रुप कराना है तब हम ग्रुप बाय का यूज़ करते हैं। तो बिल्कुल सिंपल सा सिंटैक्स है ग्रुप बाय के लिए, आराम से समझ में आ गया होगा। तो इसकी एक बार प्रैक्टिस करके ज़रूर देखें। ओके,
आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।